नमस्कार, मैं आनंद RAM PALIWAL, सहाचार्य राजनीति विज्ञान। आज इस वीडियो में हम उदारवाद के प्रकार एवं उदारवाद की आलोचना के बारे में चर्चा करेंगे। उदारवादी विचारधारा के पिछले 400 वर्षों के इतिहास को देखने से उसके दो रूप है, उसके दो प्रकार सामने आते हैं। पहला है नकारात्मक या परंपरागत उदारवाद और दूसरा सकारात्मक उदारवाद या कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत। तो हम पहले चर्चा करते हैं नकारात्मक या परंपरागत उदारवाद। यह नकारात्मक या परंपरागत उदारना, उदारवाद के नाम से भी जाना जाता है। यह सामंतशाही के खिलाफ राजनीतिक स्वतंत्रता, पोपशाही के खिलाफ धार्मिक स्वतंत्रता की मांग करता है। इसके अनुसार स्वतंत्रता का अर्थ बंधनों का अभाव माना गया, जिसे नकारात्मक स्वतंत्रता भी कहते हैं। राज्य को सीमित और नकारात्मक भूमिका प्रदान की गई। व्यक्ति के अधिकारों तथा स्वतंत्रता को प्राकृतिक मानते हुए राज्य के हाथों में राज्य सत्ता को जनता की अमानत समझा गया। आर्थिक क्षेत्र में एडम स्मिथ, रिकार्डो और माल्थस के लेस फेयर सिद्धांत का समर्थन करते हुए आर्थिक क्षेत्रों में किसी भी प्रकार की राजनीतिक दखलंदाजी का विरोध करते हुए आर्थिक स्वतंत्रता की सिफारिश की। व्यक्ति को, वो राज्य को व्यक्ति की आर्थिक या राजनीतिक किसी भी प्रकार की स्वतंत्रता में राज्य को दखल देने का अधिकार नहीं है, यही इसका मूल मंत्र था। स्वतंत्र समझौते, व्यापार, प्रतियोगिता, स्वतंत्र अर्थव्यवस्था तथा मुक्त बाजार को आर्थिक स्वतंत्रता की आवश्यकता बताते हुए आर्थिक मामलों में राज्य के हस्तक्षेप का विरोध किया गया। हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि नकारात्मक उदारवाद आर्थिक क्षेत्र में व्यक्तिवाद को महत्व देता है। यह पूंजीवादी वर्ग का आर्थिक दृष्टिकोण है। यह राज्य तथा सरकार को आवश्यक बुराई मानता है तथा जो सरकार कम से कम शासन करे उसे सर्वोत्तम मानता है। इंग्लैंड की 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति को इतिहास की पहली उदारवादी क्रांति माना जाता है। इसने इस युग की उदारवादी उपलब्धियों को समेकित किया और सुनिश्चित संवैधानिक आधार प्रदान किया। सोलह सौ नवासी में जिस उदारवाद को मान्यता दी गई उसका स्वरूप मूलतः नकारात्मक था, जिसका ध्येय या उद्देश्य व्यक्तियों और समूहों को शासन की सत्ता से, विशेषतः राजमुकुट के परमाधिकारों से मुक्ति दिलाना था।
इसका मुख्य उद्देश्य राजनीतिक उद्देश्यों की सिद्धि करना था, आर्थिक उद्देश्यों के नहीं। इन राजनीतिक उद्देश्यों में संविधानवाद के मुख्य मुख्य सिद्धांत सम्मिलित थे। विरोध का अधिकार, विधि का शासन और शक्तियों का पृथक्करण। जॉन लॉक की कृति शासन पर दो निबंध और अमेरिकी स्वाधीनता की घोषणा उदारवाद के इस दौर के महान स्मारक रहे हैं। और संक्षेप में हम नकारात्मक उदारवाद के कुछ मान्यताएँ ले सकते हैं। जैसे पहले है, व्यक्ति को सभी क्षेत्रों में, चाहे वो राजनीतिक हो, आर्थिक हो, सामाजिक, धार्मिक, बौद्धिक, सभी में स्वतंत्रता दे देनी चाहिए। नकारात्मक उदारवाद के अनुसार स्वतंत्रता का अर्थ है सभी प्रकार की सत्ताओं से मुक्ति। इसका मानना है कि कानूनों का आधार विवेक है, न कि आदेश। सरकार तथा राज्य आवश्यक बुराई है तथा जो सरकार कम से कम शासन करे वही सर्वोत्तम है। राज्य को आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। आर्थिक क्षेत्र में व्यक्तिवाद या लेस फेयर के सिद्धांतों को मान्यता देता है। संक्षेप में उदारवाद मुक्त व्यापार तथा समझौते पर आधारित पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जिसमें राज्य का बिल्कुल हस्तक्षेप न हो, इसको मान्यता प्रदान करता है। इस प्रकार यह पूंजीवादी वर्ग का आर्थिक दृष्टिकोण है। अब हम चर्चा करेंगे सकारात्मक उदारवाद या कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत। उन्नीसवीं शताब्दी में नकार नकारात्मक उदारवाद पर आधारित स्वतंत्र पूंजीवादी आर्थिक तथा राजनीतिक व्यवस्था के गंभीर परिणाम दिखाई दिए। पूंजीवादी पूंजीवाद की प्रगति ने एक ऐसे वर्ग को जन्म दिया जिसके पास बेचने के लिए अपनी श्रम शक्ति के अलावा कुछ भी नहीं था। पूंजीवाद के विकास के कारण इस वर्ग के शोषण एवं अत्याचार बढ़े और अनेक उदारवादी लेखकों ने इसकी आलोचना की। कार्लाइल, रस्किन, विलियम मोरिस जैसे साहित्यकारों ने, सेंट साइमन, चार्ल्स फुरियर जैसे पादरियों ने और रॉबर्ट ओवन जैसे पूंजीपतियों ने मजदूरों पर हो रहे अत्याचारों की ओर आम जनता का ध्यान खींचा। मजदूर वर्ग के आर्थिक शोषण की वजह से उदारवादी दर्शन चरमराने लगा।
स्वतंत्र प्रतियोगिता का सिद्धांत मजदूर वर्ग के लिए स्वतंत्र शोषण का सिद्धांत बन गया। ऐसे समय में कार्ल मार्क्स और एंजल्स के दर्शन का उदय हुआ। उन्होंने मजदूर वर्ग से संगठित होकर समाजवादी क्रांति के माध्यम से शोषण पर आधारित पूंजीवादी व्यवस्था को उखाड़ फेंकने की अपील की। अब बदले परिप्रेक्ष्य में पूंजीवादी वर्ग को मजदूर वर्ग की क्रांति का मुकाबला करने के लिए एक नए दर्शन की आवश्यकता थी। अतः राज्य के कार्य, स्वतंत्रता, राज्य एवं व्यक्ति के संबंध आदि के बारे में विचार बदलने लगे। नकारात्मक राज्य तथा स्वतंत्रता का दृष्टिकोण सकारात्मक राज्य तथा स्वतंत्रता में परिवर्तित होने लगा। अब पुलिस राज्य लोक कल्याण का राज्य बदलने लगे। राज्य का आवश्यक बुराई न समझ जाकर कल्याणकारी संस्था के रूप में अपरिहार्य यानी आवश्यक समझा जाने लगा कि राज्य आवश्यक है। राज्य को स्वतंत्रता का दुश्मन नहीं, मित्र माना जाने लगा और यही कल सकारात्मक उदारवाद या कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत कहला है। इसकी हम कुछ विशेषताएँ ले सकते हैं, जैसे सकारात्मक उदारवाद ने राज्य को एक आवश्यक बुराई न मानते हुए एक नैतिक तथा कल्याणकारी संस्था के रूप में प्रतिष्ठित किया। राज्य तथा स्वतंत्रता में विरोध नहीं देखा गया, अपितु राज्य को स्वतंत्रता के लिए आवश्यक परिस्थितियों का निर्माणक माना गया। सकारा स्वतंत्रता सकारात्मक है तो इसे राज्य के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। राज्य समाज सुधारक तथा कल्याणकारी कार्यों द्वारा स्वतंत्रता व्यक्तित्व के विकास में सहायक बन सकता है। राज्य द्वारा अर्थव्यवस्था का नियंत्रण तथा नियोजन किया जाना चाहिए। समाज में परिवर्तन क्रांति द्वारा नहीं बल्कि क्रमिक विकास के द्वारा ही आ सकता है। सामाजिक परिवर्तन लाने का सर्वोत्तम साधन संसदीय प्रजातंत्र है। राज्य की शक्ति पर अंकुश रहना चाहिए तथा यह असीमित नहीं होनी चाहिए। तो ये कुछ ऐसी विशेषताएँ हैं जो सकारात्मक उदारवाद या लोक कल्याणकारी राज्य की विशेषताएँ हैं। अब हम चर्चा करेंगे उदारवाद की आलोचना, और उसके पहले आलोचना की जाती है कि राज्य आवश्यक बुराई नहीं। उदारवादी राज्यों के एक आवश्यक बुराई मानते हैं, किंतु ये धारणा सर्वथा भ्रामक है। हम सभी जानते हैं कि राज्य का निर्माण मानव जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हुआ है और उसका आदर्श मानव कल्याण में वृद्धि करना है।
राज्य स्वतंत्रता को नष्ट नहीं करता। उदारवादियों की यह धारणा भी गलत है कि यदि राज्य के कार्य क्षेत्र में विस्तार कर दिया गया तो वह व्यक्ति की स्वतंत्रता को नष्ट कर देगा। वस्तुतः राज्य के द्वारा बनाए गए कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता का अपहरण न करके उसका पोषण करते हैं। अनियंत्रित स्वतंत्रता स्वतंत्रता का विकृत रूप है। खुली प्रतियोगिता दुर्बल वर्ग के लिए लाभदायक नहीं होती। खुली प्रतियोगिता का लाभ केवल शक्तिशाली वर्ग को मिलता है, कमज़ोर वर्ग को नहीं मिलता। इससे भुखमरी, अस्वस्थता, अयोग्यता तथा दासता आदि स्वतंत्र प्रतियोगिता का ही परिणाम है सब। आर्थिक क्षेत्र में खुली प्रतियोगिता के भयानक परिणाम ये हैं। पूंजीवादी वर्ग का दर्शन। उदारवाद पूंजीवादी वर्ग का दर्शन है। यह पूंजीवादी आर्थिक संबंधों, राजनीतिक व्यवस्था को बनाकर रखना चाहता है। यदि राज्य को आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप का अधिकार भी देता है तो केवल पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को संकट से बचाने तथा पूंजीवाद की मौजूदा आवश्यकता की पूर्ति के लिए ही है। समान, समानता के बारे में भ्रमात्मक धारणा इसकी। उदारवाद आर्थिक सुधारों के द्वारा आर्थिक समानता स्थापित किया जाना संभव मानता है, जबकि बिना किसी निजी संपत्ति को खत्म किए आर्थिक समानता संभव नहीं है। सामाजिक परिवर्तन का गलत सिद्धांत। उदारवाद की मान्यता है कि क्रमिक विकास तथा सामाजिक कि क्रमिक विकास द्वारा सामाजिक परिवर्तन लाना संभव नहीं है, किंतु वास्तविकता यह है कि वर्ग विभाजित समाज में परिवर्तन वर्ग संघर्ष तथा क्रांति द्वारा ही होता है। उदारवाद के विकास के आरंभ में पूंजीवादी वर्ग का सामंतशाही से जबरदस्त संघर्ष चला था। इंग्लैंड एवं फ्रांस की क्रांतियों के माध्यम से समाज में परिवर्तन का बिगुल बजा। यदि उस समय परिवर्तन क्रमशः विकास द्वारा नहीं हुआ होता तो पूंजीवाद से समाजवाद में परिवर्तन भी क्रमिक विकास द्वारा संभव नहीं। धन्यवाद।